मसीह में आप सबकी सलामती हो। मेरा नाम है Rizwan Bhatti. एक मरतबा फिर हाजिर हूँ अपने प्रोग्राम के साथ। Akhme ashara यानी कि दस अहकाम की सीरीज़ जो अभी हमने गुज़िश्ता दो हफ्ते से शुरू की, उस पर हम बात कर रहे हैं और तीन अहकाम पर हम बात कर चुके हैं। उससे पहले कि हम अपने चौथे हुक्म की तरफ जाएं तो मैं सिर्फ ये कहना चाहूँगा कि मुझे उम्मीद है कि जितने लोग इस वक्त हमें देख रहे हैं वो सब के सब जो सुन रहे हैं, देख रहे हैं, मसीह के हाथ में वो सलामत होंगे और हर तरह की बुराई से, हर तरह की चीज़ से बचे हुए होंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का प्रोग्राम और चौथे हुक्म पे आज हम बात करेंगे कि तू सब्बत का दिन पाक मानना। लेकिन उससे पहले जो इंजील मुक़द्दस में इसके बारे में लिखा गया है, जो जो कुछ आयात हैं वो आपके लिए पढ़ना चाहता हूँ। तो खुदावंद अपने खुदा के हुक्म के मुताबिक सब्बत के दिन को याद करके पाक मानना। मैं खुदावंद तेरा खुदा हूँ, मेरे आइन पर चल और मेरे हुक्मों को मान और उन पर अमल करो। तो मेरे सब सब्तों को मानना, मेरे मक़दस की ताज़ीम करना कि मैं खुदावंद हूँ। और खुदावंद ने अपने काम को जिसे वो करता था सातवें दिन ख़त्म किया और अपने सारे कामों से जिसे वो करता था सातवें दिन फ़ारिग हुआ। तो शुरू करते हैं, चौथे हुक्म पे बात करेंगे और वो है कि तू सब्बत का दिन पाक मानना। Akhme ashara या अहद व पैमान वफ़ा या आइन शरीयत ये बताता है कि परवरदिगार आलम हमसे क्या चाहते हैं, वो हमारे लिए क्या करते हैं। उन्होंने हमें आज़ादी बख्शी है और एक मुतालबा जो किया गया है इसमें, उसका तर्जुमा कुछ यूँ किया गया है कि तू सब्बत के दिन को पाक मानना, छः दिन तक तुम मेहनत करना और अपने सारे कामकाज करना, लेकिन सातवां दिन खुदावंद तेरे खुदा का सब्बत है, उसमें तू कोई काम ना करना, ना तेरा बेटा, ना तेरी बेटी, ना तेरा ग़ुलाम, ना तेरी लौंडी, ना तेरा चौपाया, ना तेरा मुसाफिर जो तेरे फाटकों के अंदर है। लेकिन हमारे माशरे में दो किस्म के अफराद पाए जाते हैं, जिसमें एक एक्सट्रीम्स है और एक एक्सट्रीम है। अगर आप खुदा की इबादत में चौबीस घंटे लगे रहें कि बस खुदा की इबादत करना है और इंसानों के बारे में कुछ सोचना ही नहीं है हमने, बस जो भी करना है सिर्फ खुदा की राह में किए जाना है और उसके अलावा कुछ नहीं करना। और होता क्या है कि आप के बूढ़े वालिदैन भी हैं जिनका आपने एहतराम करना है, बूढ़ी वालदा हैं जिनसे आपने मोहब्बत से प्यार से बात करनी है, आपके बहन भाई हैं, माशरा है जिसमें आप रहते हैं, आप खाते हैं और खाते चले जाते हैं, लेकिन कोई काम करने को तैयार नहीं होते, बस खुदा से लॉक लगा के बैठे हुए हैं, रहबानियत इख्तियार करके बैठे हुए हैं। खानका में एक कोना पकड़ लें और कहें कि खुदाया मैंने तुझसे ये वादा किया है कि, और तूने भी मुझसे यही वादा किया है कि तू ख़ुद मुझे हर चीज़ मुहैया करेगा, तो लाज़मी है कि अब सवाल ही पैदा नहीं होता कि मैं काम करूं, तो खुदा का नाम लिए चले जाऊं।
परवरदिगार ने कहा कि देखो छः दिन तुम्हें काम करना है और सातवें दिन आराम करना है। वो सातवां दिन मेरे लिए है। जो कुछ लोगों ने समझ लिया, चूँकि परवरदिगार ने आराम के लिए कहा है तो लोग उसी बात पे खड़े हो गए कि सिर्फ आराम करना है और कुछ नहीं करना, कुछ करना नहीं, बस सिर्फ छः दिन सिर्फ आराम करते रहें और सातवें दिन भी आपने आराम करना है, इसके अलावा कुछ नहीं करना। लिहाजा जो छः दिन काम नहीं करता, सातवें दिन उसे आराम करने का कोई हक हासिल नहीं है। लेकिन इसके साथ साथ ये भी है कि जिसने छः दिन काम किया उसे सातवें दिन आराम करने का हक हासिल है। हमारी ये मिशन ऐसी ही बनाई गई है कि हमें कुछ आराम भी चाहिए। अगर ये कानून हमने बनाया होता तो सच्ची बात है कि हम ये कहते उस दिन आराम करो, लेकिन उसके लिए तलावत भी थी कि आपको मालूम हो कि ऐसा नहीं है। उसमें ये नहीं कहा गया कि तुमको आराम करना है, बल्कि ये कहा गया है उस दिन तो कोई काम ना करना, ना तेरा बेटा, ना तेरी बेटी, ना तेरा ग़ुलाम, ना तेरी लौंडी, ना तेरा चौपाया, ना तेरा मुसाफिर। इसमें आराम इंसान को ही सिर्फ नहीं करना, बल्कि हैवान भी इसमें शामिल होता है कि उस दिन हैवान को भी जो है वो आराम करना है। सिर्फ उस आदमी को आराम नहीं चाहिए जो उस घर को चला रहा है, बल्कि घर के तमाम अफराद को आराम चाहिए। ग़ुलाम को भी आराम चाहिए, नौकर को भी चाहिए। और उस पर जिन्स की तफरीक नहीं कि मर्द तो आराम करे लेकिन औरत आराम में शामिल ना हो। 24 घंटे औरत काम करे और मर्द आराम करे, औरत हो या मर्द, हर एक को आराम की ज़रूरत है। फिर कहा कि जो जानवर हैं उसे भी आराम की ज़रूरत है, वो भी थक जाता है, उसका भी ख्याल करना है। आप बताएं, जो दीन जानवरों के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करता है, क्या वो इंसानों के हकूक़ पामाल करेगा? यहाँ पर उस गधे का भी ज़िक्र किया जा रहा है कि जो चौपाया है, जिस पर आप सामान लाद कर लेके जाते हैं, सातवें दिन उसे भी आराम करना है। उस बैल का भी ख्याल करना है जिसको आप जोतते हैं, उसको भी आराम की ज़रूरत है। गधे पर कपड़े लाद कर लेके जाते हैं, सवारी भी नहीं करना, उसको भी आराम चाहिए। अगर कोई मुसाफिर है, हर एक पर यह कानून लागू हो या ना हो, लेकिन आराम का कानून ज़रूर सब पर लागू होता है। ये काम और आराम के दरमियान एक तवाज़ुन चाहिए। कुछ लोगों का असूल है कि वो सिर्फ काम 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 और सिर्फ काम करते हैं और इस दुनिया जहान से बहुत जल्दी रुखसत हो जाते हैं। कुछ लोगों का तो ये होता है कि वो आराम आराम सिर्फ आराम, मोटी मोटी तोंदें निकल आती हैं, मुफ्त में खाते रहते हैं और करते कुछ नहीं। तो तवाज़ुन चाहिए काम में भी और आराम में भी। खुदा की इबादत में अपने फ़राइज़ खुदा की इबादत गाह में इतने ही कीजिए कि अपने फ़राइज़ से गाफिल हो जाएं, और फ़राइज़ की तरफ इतनी तवज्जो मत दें कि परवरदिगार को भूल जाएं। खालिक को भी याद रखना है और मखलूक को भी याद रखना है। अगर दोनों के दरमियान तवाज़ुन नहीं होता तो ज़ाहिर है कि आप उस कानून का एहतराम नहीं करते। तो एक तौजीह ये बयान की गई है और दूसरी तौजीह ये बयान की गई है। एक तौजीह ये है कि परवरदिगार आलम ने ये कायनात छः दिन में बनाई, और उसके तर्जुमे के मुताबिक सातवें दिन आराम किया, या इब्रानी मतन के मुताबिक उसके बाद काम मुकम्मल कर लिया तो पसंदीदगी का इजहार फरमाया और कहा कि अब मज़ीद काम करने की ज़रूरत नहीं, जो करना था मैंने कर दिया। आपने देखा होगा कि एक मुसव्विर अगर तस्वीर बना रहा होता है तो वो दिन रात उस पर लगा हुआ होता है। तस्वीर जब मुकम्मल हो जाती है तो वो ये नहीं करता कि उसके बाद वो हराम खोरी करता है, बैठ जाता है, कोई काम नहीं करता, हराम खोरी नहीं करता, ना आराम करता है। वो कहता है कि ये तस्वीर मुकम्मल हो गई है, अब मुझे और कोई ज़रूरत नहीं, अब मैं आराम करता हूँ। उसका मतलब ये नहीं होता कि वो वाकई सो जाएगा, बल्कि उसका काम मुकम्मल हो गया है। तो परवरदिगार आलम ने ये किया कि जब अपना काम मुकम्मल कर लिया तो उसका इजहार किया कि मैं उस काम से खुश हूँ। तो आपने छः दिन इतना काम कर लें और सातवें दिन आराम करें। दूसरी जगह ये तौजीह बयान की गई है कि याद रखना कि तू मुल्क मिस्र में ग़ुलाम था और खुदावंद अपने ज़ोर बाजू से, अपने हाथ से तुझे छुड़ा के वहाँ से बाहर लाया, और खुदावंद तेरे खुदा ने तुझे सब्बत का दिन मानने का हुक्म दिया है। और वहाँ पर ग़ुलामी थी, ग़ुलामी में आराम नहीं होता, काम और आराम दोनों इकट्ठे नहीं हो सकते। और चूँकि जब आपको आज़ादी मिल गई और आपको आराम चाहिए, तो काश हम कभी इस बात पर गौर करें कि खुदा की इबादत इतनी नहीं करना कि आपके पैर सूज जाएं, दिमाग गायब हो जाए या आपके हल्क में कांटे पड़ने लग जाएं, और खुदा को भूलना भी नहीं है। बस ये दो काम हैं दुनिया के जो हमने करने हैं, खुदा को भी याद रखना है। लेकिन आपने ये देखा होगा कि एक अजीबो-गरीब बात यह है कि खुदा को ये हक पहुंचता था कि वो हमसे ये कहता कि छः दिन खुदा को याद करो और सातवें दिन अपना काम कर लिया करो, लेकिन उसने कहा कि नहीं, तुम दुनिया के काम तो छः दिन करो, सातवें दिन अपने खुदा को याद करो। हकूक़ुल इबाद की ज़्यादा अहमियत है, उसके लिए ज़्यादा वक्त चाहिए। तमाम काम का ख्याल रखना है, बेटी का भी, बेटे का भी, माँ का भी, बाप का भी, नौकर का भी, जानवर का भी, सबका ख्याल रखना है। तो, तो हमें सबके हकूक़ जो है वो अदा करना है। तो आप खुदा को तो याद करते हैं और देखें कि क्या आपने खुदा को याद कर लिया है। अगर आप दुनियावी ज़िम्मेदारी से फ़ारिग नहीं हुए तो इबादत का कोई मफ़हूम नहीं है। ये उसी वक्त है कि जब आप पहले अपने काम से फ़ारिग हो जाएं, अपने फ़राइज़ अदा कर लें, उसके दरमियान तवाज़ुन कायम कीजिए। ज़िंदगी मुतवाज़िन होगी तो माशरा फले फूलेगा। तो हमें चाहिए कि हम छः दिन अपने काम काज में मसरूफ़ होते हैं, अपने खुदावंद को टाइम नहीं दे पाते सही तरीके से, तो सब्बत के दिन हमें अपने खुदावंद के हजूर जाना है, उससे बात करनी है, उसके आगे इल्तिजा करनी है कि खुदावंद छः दिन मैं तुझे टाइम नहीं दे सका, जैसे मैं हम अपने माँ बाप को, अपने घर वालों को, हर एक को टाइम देते हैं, तो हमें सातवें दिन अपने खालिक को, अपने खुदावंद को उसके हजूर जाकर उसको टाइम देना है। आमीन।